कविता कौशिक ने टीवी इंडस्री को कहा अलविदा, आक्टिंग को हमेशा के लिए किया टाटा बाई बाई मुंबई छोड पहाडों में शुरू किया बिजनस, तो ये सितारे भी छोड़ चुके हैं ग्लामर की दुनिया टीवी की चनल मुखी चोटाला और फैक्टरस कविता कौशिक को भला कौन नहीं जानता 9 साल तक मशूर सीरियल F.I.R. में अपना दबंग अंदाज दिखा कर कविता ने टीवी की दुनिया में अपनी इक अलग पहचान बनाई थी अपनी मोस्सक्सेसफुल शो से लेकर कविता टीवी की सबसे बड़े रियालिटी शो विग बॉस तक का सफर तैकर चुकी हैं तो अब आपको कविता का वो सबसे जुदा अंदाज टीवी स्क्रीन पर देखने को नहीं मिलेगा मैं आखे कविता कौशिक ने टीवी इंडस्री को टाचा बाइबाई जो कह दिया है जी हां 23 साल तक छोटे परदे पर काम करने के बाद अब कविता कौशिक ने टीवी इंडस्री को गुडबाई कह दिया है और अब उन्होंने पहारों में अपने पती के साथ बिजनिस करना भी शुरू कर दिया है। इस बात का खुलासा खुद कवीता रही एक लेटेस्ट इंटर्व्यू में किया है। दर असल 43 साल के अक्टरोस ने खालिया इंटर्व्यू में बताया कि आखिर उन्होंने इस इंटर्व्यू को क्यों छोड़ा है और क्या वो कभी परदे पर नजर आएंगी या नहीं। कवीता गौशिक ने कहा, मैं 30 दिन तक लगातार काम नहीं कर सकती हूँ, अब टीवी तो मुझे करना ही नहीं है, मैं वेब शो या फिल्मे करने के लिए एकदम तयार हूँ, लेकिन मैं कोई आम हिरोई नहीं हूँ, जिसे आसानी से कोई भी कास्ट कर लेगा, मेरी परसनाल में जैसे डायन टीवी शो आफर होते रहते हैं, लेकिन मैं वैसे जिन्दगी नहीं जी सकती, जैसे तीन साल पहले थी, जब मैं फुल टाइम टीवी कर रही थी, कवीता ने आगे कहा, मैं उस दोर के लिए शुक्र गजार हूँ, लेकिन तब मेरी उम्र कम थी, मुझे पैस चाहिए थी, लेकिन अब मैं उस तरह समय नहीं दे सकती, असल में जब एफ आयार में इतना समय नहीं लगता था, तब भी मैं शिकायत करती थी, वैसे भी टीवी के कंटेंट भी बहुत पिछुडे हुए हैं, इसलिए मैं इसका हिस्सा नहीं बनना चाहती हूँ, हम अपने रियालिटी शोज और डेली सौप में जिस तरह का पिछुड़ापन दिखाते हैं, उससे लोग एक दूसरे से नफरक करने लगते हैं, मैं भी इसका हिस्सा रहीं, और मुझे बहुत खेद है कि मैंने किस तरह से उसमें योगदान दिया है, तो कविता ने आक्टिंग छोड अपने आगे के प्लांस का जिक्र करते हुए कहा, मैं अपने पती के साथ पहाडों में रहती हूं, और हम यहां आयरुवेदिक बिजनिस चलाते हैं, मैंने मुंबई छोड़ दिया है, और मैं यहां सिर्फ तभ ही आती हूं, जब मुझे यहां शूटिंग करनी हैती है, यह वो शो से खुद बाहर निकल कर चली गई थी, तो कविता ऐसे पहले एक्टर्स नहीं है, जो टीवी इंडस्री से दूर हुई हो, उनसे पहले शो दिया और बाती फेम अनस राशिक, मोहिना कुमारी, दयाबेन दिशा वकानी भी टीवी इंडस्री को अलविदा कह चुक मोटर्ट-बावी ऐसे खुक मोटर्स नहीं है लो बातो